आरो फीकस सामसंग और शीक्स इस क्रीज फ्लिकर रिंग प्राब्लेम नमस्कराव दोस्तों त्वागर अब सुपका तिकराच्छ यूट्यब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है इस्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम सॉल्फ कर सकते हैं या पर दोस्तों आपने कई बार नोटिस क्या होगा आपके डिवाइस में कभी कभार इस तरह के का इस्व आ जाते हैं ठीक है तो इस्क् या पे स्क्रीन फ्लिकर करते हैं अभी दोस्तों यहां पर सौफ्वेर ही नहीं है अागर हाड़वेर में एश्व है विस ऑह तरह करने के रिजंस यह बढकर बताएं मिल जाते यह तो अगर आपके स्क्रीन भी फ्लीकर करें तो आप इस वीडियो को अंतक जरूर देखें मैं आपको कुछ सॉलीशन बताऊंगा जो कि आपको फॉलो करना है उसके बाद दोस्तों देखेगा आपका जो प्रॉब्लम में किस तरीके से फिक्स हो जाते हैं ठीक है अगर सौफ़ वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन को क्लिक करें और अगर आप ओनलाइन पेसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन फ्लीकर यहाँ पर अगर कर रहे हैं तो उसको कैसे फिक्स करना है तो आप दोस्तों क्या कर सकते आप अपने mobile को सबसे पहले चेक करकी देखे कि उसमें कितना storage बचा हुए ठीक है तो उसके रहे दोस्तों आप सेटिंग पर जा सकते हैं file manager पर जा सकते हैं चेक कर सकते हैं आपका storage full है या फिर खालिएं तो कई बार दोस्तों storage fully रहेते हैं दिवास में तो आपको क्या करना है जो खेच रहते मोबाइल का उनको डिलेट करने अन्यूस अप्लिकेशन बहुत जादा है तो आपको अन्यूस अप्लिकेशन डिलेट करने और कोई बैड अप्लिकेशन आपने इंस्टॉल किया हुआ जो कि कोई भी अन्नों ब्रोजर से अपका स्टोरेज इस पर खाली होना चाहिए ठीक है उसके बाद दोस्तों है आपके जो मॉबाइल है उसमें जो भी अप्लिकेशन से उसको अपडेट करकी यूज करें काम अपडेट कर वोगा अच्छा रहेगा उसको अपडेट करके अपडेट कर दीजिए तो यह सारे चीजे अगर आप एक ही साथ में करते तो आपका इस्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लेम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो इस्क्रीन फ्लिकर का प्रॉब्लेम दोस्तों कुछ इस तरीके से आप सॉल्फ कर सकते अगर सोफ़ेर के रिलेटेट ऑप्शन सेलेक्ट करने और उसके बार फेक्टूरी डेटा रिसेट कर देना है ठीक है फेक्टूरी डेटा रिसेट करने के बाद दोस्तों चेक करके देखे आपका इस्क्रीन फ्लिकर इश्यू फीक्स हो जाएगा बाई इनी चांस अगर आपको प्रॉब्लेम आते है तो उसके वज़त से इश्यू होते हैं तो आपको क्या करना है कोई भी सर्वेस इंतर पर जाना है अगर फोन अभी वेरेंटी पे तो फ्री में भी आपका प्रॉब्लेम फिक्स हो जाएगा अगर वेरेंटी कटा मच चुका है तो आपको यहां पर जाकि किसी भी टेक्निशन के कि ऐसी जाएं तो इस वीडियो के अंदर पर दोस्तों मैंने सोफ़ेर के रिलेटेड़ उपनों इसालूशन दिया है Sunny अगर कुछ भी प्रॉब्लम सब्सक्राइका हो रहा है तो आपको क्या करना है अगर पर आपको क्या करना है एक करते आपको यह बसना होगा थैंक्स पो और वाचीं